आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि जेड स्क्वायर प्लस में alpha जेड प्लस में beta has one root one minus में two i, then find the value of alpha minus में बीटा। ठीक है, तो देखो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसके अगर रूट एक वन रूट जो है वन माइनस में टू आई है, ठीक है, तो दूसरा रूट जो होगा इसका कंजुगेट होगा, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अगर रूट्स क्या हैं हमारे पास, अगर इस कॉम्प्लेक्स हैं तो वो पेयर में एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, तो दूसरा रूट जो होगा वन प्लस में टू आई हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर से देखा जाए तो alpha जो है वो क्या होगा, यहाँ पर अगर मैं सम ऑफ रूट निकालता हूँ, ठीक है, sum of sum of roots, तो ये कितना हो जाएगा माइनस में बी बाई ए, मतलब माइनस में alpha डिवाइडेड बाई वन, मतलब माइनस में alpha के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, इसको हटा देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सम ऑफ रूट, यहाँ पर हमारे जो रूट्स हैं ये दोनों हैं। ठीक है, तो इन दोनों को अगर हम ऐड कर देंगे तो ये खत्म हो जाएगा, तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। इसका मतलब कि alpha की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस में टू आ जाएगी। ठीक है, चलो alpha की वैल्यू माइनस में टू आ गई है, अब बीटा की वैल्यू देखना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो अगर मेरा प्रोडक्ट ऑफ रूट अगर मैं निकालता हूँ, ठीक, product of product of roots, ठीक है, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होगा, सी बाई ए। ठीक है, तो बीटा बाई वन होगा। ठीक है, मतलब बीटा के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट मतलब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, तो देखो ये a प्लस ए माइनस में b इंटू में a प्लस में b हो जाएगा, वन प्लस में टू आई इंटू में वन माइनस में टू आई हो जाएगा। ठीक है, तो ये ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर का फॉर्म बनेगा, तो वन का स्क्वायर वन माइनस में टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा एंड आई का स्क्वायर आई स्क्वायर और आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो इस माइनस माइनस से ये हो जाएगा प्लस। ठीक है, इसका मतलब बीटा की वैल्यू कितनी आ गई है, फाइव आ गई है। ठीक है, तो हमसे पूछा गया है alpha माइनस में बीटा की वैल्यू। ठीक है, तो alpha की वैल्यू यहाँ पर हमारे पास है माइनस में टू, माइनस में बीटा की वैल्यू हमारे पास फाइव है। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा माइनस में सेवन। तो यही हमारा आंसर। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।